हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। तीन बड़े स्कूलों से शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। दिल्ली पब्लिक स्कूल गोमती नगर से वैकेंसी है, दूसरा दिल्ली पब्लिक स्कूल राजनंदगांव से वैकेंसी है और SAINIK SCHOOL राजनांदगांव से वैकेंसी है। ठीक है, तो अलग-अलग राज्यों से वैकेंसी आई हुई है। पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी सभी विषयों में वैकेंसी है, कोई फीस नहीं लग रही है। चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके दोनों के जो है देखेंगे विज्ञापन, डिटेल में जानेंगे कैसे जो है इसमें अप्लाई करना है। दिल्ली पब्लिक स्कूल गोमती नगर लखनऊ की ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है इसका एडवर्टीजमेंट डाला गया है। दूसरा डीपीएस SAINIK SCHOOL, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। सबसे पहले हम कवर करने वाले हैं Delhi public school Gomti Nagar extension Lucknow, Uttar Pradesh से ये वैकेंसी है। इसमें जो है वैकेंसी प्री प्राइमरी टीचर्स की जो पोस्ट है, ग्रेजुएशन के साथ में ntt या मोंटेसरी आपने कर रखा हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को पहले ही बता दूँ कि फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते। चार से लेकर पाँच साल का जो है टीचिंग एक्सपीरियंस आपका होना ज़रूरी है किसी भी पोस्ट के लिए। प्राइमरी क्लास वन टू फाइव के लिए ग्रेजुएशन के साथ में बीएड और ctet पेपर वन क्वालिफाई होना चाहिए। प्राइमरी वन टू फाइव के लिए कैम्ब्रिज करिकुलम, तो इसमें जो है कैम्ब्रिज सर्टिफिकेशन होना चाहिए आपका, graduation plus BEd plus ctet paper one. Middle school में क्लास सिक्स टू एट को पढ़ाने के लिए ग्रेजुएशन के साथ में बीएड और ctet पेपर टू क्वालिफाई हो। Middle school class six to eight के लिए स्किल फॉर लाइफ कोच का जो है आपके पास, आपने ये कोर्स किया हो, ग्रेजुएशन के साथ में बीएड और मास्टर आप इंग्लिश में होने चाहिए या फिर मास्टर डिग्री सोशियोलॉजी में हो या साइकोलॉजी में हो, और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट कोर्स आपका होना ज़रूरी है। ठीक है, सीनियर स्कूल टीजीटी ग्रेड नाइन और टेंथ के लिए graduation in respective subject and BEd और ctet पेपर टू। पीजीटी के लिए मास्टर डिग्री हो सब्जेक्ट में। अब यहाँ पर जो है कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है आपका, हम कह सकते हैं कि टीजीटी पीजीटी में है ऑल सब्जेक्ट में वैकेंसी है। ठीक है, लेकिन वो सब्जेक्ट आपने जो है ग्रेजुएशन में पढ़ा हो तो आप टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बीएड और ctet पेपर टू क्वालिफाई होना ज़रूरी है। पीजीटी सीनियर स्कूल के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें जो है मास्टर डिग्री आपका सब्जेक्ट में होना ज़रूरी है, बीएड भी ज़रूरी है और ctet पेपर टू आपका क्वालिफाई होना भी ज़रूरी है। कोडिंग टीचर की वैकेंसी है तो बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीएससी कंप्यूटर साइंस वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीसीए वाले, बीएससी आईटी के साथ में बीएड वाले कैंडिडेट भी इसमें एलिजिबल हैं। एनिमेशन टीचर की वैकेंसी है, ग्रेजुएशन साथ में DCA diploma in computer application.
Graduation equivalent to BCA या बीएससी IT या बैचलर ऑफ फाइन आर्ट, ठीक है। लाइब्रेरियन की वैकेंसी है तो बैचलर या फिर मास्टर डिग्री आप हो लाइब्रेरी साइंस में। म्यूज़िक टीचर की वैकेंसी है, drummer, violinist, guitarist, sitar player, sports coach में फुटबॉल, चेस, बैडमिंटन है। एडमिन की वैकेंसी है तो साइंस लैब असिस्टेंट, तो इसमें जो है ट्वेल्थ आपने की हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो से। हाउस कीपिंग स्टाफ की है, मेडिकल असिस्टेंट की है, कैंपस सुपरवाइजर की, ट्रांसपोर्ट इंचार्ज की वैकेंसी है, ठीक है। डीपीएस में सैलरी जो है सीबीएसई नॉर्म्स के अकॉर्डिंग रहती है, आप सभी जानते हैं। अगर हम प्री प्राइमरी टीचर्स की बात करें तो थर्टी थाउजेंड से अधिक ही जो है सैलरी इसमें रहती है, ठीक है। तो बिना एक्सपीरियंस के आप यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते, बस इसमें यही है। लेकिन हर एक जो है डीपीएस में ऐसा नहीं है, किसी किसी में जो है फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, बट इसमें नहीं, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं दूसरा जो नोटिफिकेशन है, डीपीएस SAINIK SCHOOL न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ है, Delhi public school and SAINIK SCHOOL Rajnandgaon Chhattisgarh में है ये। तो ये दोनों ही जो है एक ही जगह के हैं। पीआरटी में English, Hindi, mathematics, EVS, art and craft primary teacher, theatre art primary teacher की है। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में English, Hindi, mathematics, science, social science, computer science है। पीजीटी में English, mathematics, physics, chemistry, biology, accountancy है, इकोनॉमिक्स है, बिजनेस स्टडीज़ है और कथक है, ठीक है। इसमें भी जो है कम से कम तीन साल का टीचिंग एक्सपीरियंस आपका सीबीएसई स्कूल का मांग रहे हैं। Preference will be given to candidate who wish to reside on campus. BEd भी जो है आपका होना चाहिए। Fluency in English is must, English भी जो है ये कह रहे हैं कि इंग्लिश तो आनी ही चाहिए, ठीक है। प्रेफरेंस देंगे ऐसे कैंडिडेट को, एक्स सर्विसमैन को देंगे, SAINIK SCHOOL में पहले से पढ़ाए हुए हैं उनको देंगे। एडमिनिस्ट्रेशन में जो है lab assistant, band master, administrative officer, campus incharge, receptionist, commanding officer, vice principal, social media manager, office clerk, girl and boys hostel superintendent की वैकेंसी है। इसमें दो साल का कम से कम अनुभव कह रहे हैं। अब अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आप लोगों को लेफ्ट साइड में ईमेल एड्रेस दिया है D P S R J N dot resume at the rate Gmail dot com. यहाँ पर जो है आप लोगों को अपना सीवी सबमिट करना है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक जो है अलग-अलग दिया हुआ है दोनों का ही, आप देख सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है और ये ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज।
स्कूल के बारे में जान सकते हैं। ये किस तरीके से है कि डीपीएस SAINIK SCHOOL, ये नाम क्यों है? क्योंकि आपको पता है कि SAINIK SCHOOL, बहुत सारे SAINIK SCHOOL इस साल जो है नए बने हैं, यानी बहुत सारे जो है प्राइवेट स्कूल कन्वर्ट हुए हैं SAINIK SCHOOL में। तो शायद ये डीपीएस स्कूल जो कि SAINIK SCHOOL में कन्वर्ट हुआ है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो सैलरी तो काफ़ी अच्छी जो है इसमें दी जाती है, चाहे SAINIK SCHOOL की बात करें, डीपीएस में अधिक सैलरी रहती है, SAINIK SCHOOL जो है इसमें स्टेट वाइज अलग-अलग सैलरी देते हैं। काफ़ी अच्छी सैलरी जो इसमें रहेगी, अनुभव तो मांग ही रहे हैं। दूसरा जो है डीपीएस गोमती नगर जो लखनऊ की वैकेंसी है, इसमें कैसे अप्लाई करना है, इसमें इन्होंने लिखा है कि जो भी कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड करेंगे तो उनको इंटरव्यू के लिए बुलाएँगे, ठीक है। और इन्होंने कॉन्टैक्ट नंबर दिया है यहाँ पर, ये पूरा एड्रेस है, सेक्टर 4 गोमती नगर एक्सटेंशन लखनऊ उत्तर प्रदेश। इसको क्रॉस करके देख लेते हैं, अप्लाई करने का ऑप्शन होगा इसमें। यहाँ पर करंट ओपनिंग, नीचे करंट ओपनिंग, इस पर क्लिक करके देख लेते हैं। अप्लाई करने का ऑप्शन ज़रूर होगा। ये रहा, यहाँ पर देखिए राइट साइड में देखें, यहाँ पर जो है अपना नाम लिखना है, contact number, email address, enter skills और अपना रिज्यूम यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है, ठीक है। लास्ट में सबमिट। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। स्कूल के बारे में जो है आप लोग अच्छे से जान सकते हैं, ठीक है। दोनों ही स्कूल जो हैं काफ़ी अच्छे हैं। तो ये डीपीएस जो है अब SAINIK SCHOOL में कन्वर्ट हो चुका है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.